स्वागत है बच्चों आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा बारह में विषय Physics का व्हाट्सएप बेस असाइनमेंट या फिर क्यूज अभ्यास, जो कि 9 अक्टूबर का है, वीक चौदह। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विद्युत द्विध्रुव किसे कहते हैं? उत्तर हो जाएगा पहला, दो समान परिमाप एवं विपरीत प्रकृति के अवशेष आवेश परस्पर अत्यल्प दूरी पर स्थित हो तब इस प्रकार के निकाय को विद्युत द्विध्रुव कहते हैं। प्रश्न नंबर दो है, निम्नलिखित में से विद्युत द्विध्रुव के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो दो कथन दिए गए हैं हमें, तो इसका उत्तर होगा पहला केवल सत्य एक है, कौन सा? प्रत्यक्ष रूप से विद्युत द्विध्रुव का कुल आवेश शून्य हो जाता है। अगला देखिए, A square less than less than R square, तो विद्युत द्विध्रुव के कारण किस बिंदु पर विद्युत विभव क्या होगा? उत्तर हो जाएगा दूसरा। अगला देखिए, विद्युत द्विध्रुव के कारण उसके निरपक्ष निरक्ष पर विद्युत विभव का मान क्या होता है? उत्तर हो जाएगा पहला शून्य, पहला हो जाएगा चौथे का पहला। अगला देखिए, सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। किसी विद्युत क्षेत्र में वह पृष्ठ जिस पर स्थित समस्त बिंदुओं का विभव मान क्या हो जाता है? उत्तर होगा इसका दूसरा समान, तो वह क्या कहलाता है? समविभव पृष्ठ कहलाता है। अगला देखिए छठा प्रश्न, निम्नलिखित में से समविभव पृष्ठ के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? उत्तर होगा पहला। अगला देखिए, दो बिंदु क्रमशः पाँच गुना दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम और माइनस पाँच गुना दस की घात माइनस उन्नीस कुलाम परस्पर तीन गुना दस की घात माइनस दस मीटर दूरी पर स्थित है। जब बिंदु द्विध्रुव अक्ष पर हो तो इस द्विध्रुव से छः गुना दस की घात माइनस छः मीटर दूरी पर स्थित बिंदु पर विभव का मान क्या होगा? उत्तर हो जाएगा इसका पहला, तीन पॉइंट सात पाँच गुना दस की घात माइनस आठ वोल्ट। अगला है, कथन दिए गए हैं तो कौन सा कथन सत्य है हमें बताना है। इसका कथन होगा दोनों सत्य हैं, पहला और दूसरा, तो तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो बच्चों ये था हमारा कक्षा बारह का विषय Physics का आज का व्हाट्सएप असाइनमेंट। तो जुड़े रहिए चैनल से, धन्यवाद।